आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं आपको संविधान दिवस पर भारत के संविधान के बारे में बताना चाहता हूँ। संविधान निर्माताओं ने भारत के संविधान निर्माण में कई देशों के संविधान के अच्छे अच्छे बिंदुओं को अपने संविधान में शामिल किया तथा भारत को एक विस्तृत एवं प्रभावशाली संविधान दिया। भारत के संविधान की विशेषता के कारण ही आज हम एक विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र के रूप में विश्व के सामने हैं। हम सभी के लिए यह गौरव की बात है कि हम इस लोकतंत्र का हिस्सा हैं। भारतीय संविधान ने हमें अधिकार भी दिए हैं तो कर्तव्य भी दिए हैं। भारत करीब 200 वर्षों की अंग्रेज़ों की गुलामी के बाद 15 अगस्त उन्नीस को आज़ाद हुआ। उस समय हमारा कोई भी स्वतंत्र संविधान नहीं था। ब्रिटिश पार्लियामेंट ही अपने देश में बैठकर जो संविधान हमें दे देती थी, वह ही भारत का संविधान बन जाता था। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पहली निर्वाचित संसद ने प्रसिद्ध संवादविद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में संविधान बनाने के लिए एक कमेटी बनाई। उस समय जो संविधान भारत की संसद में 26 जनवरी 1950 में लागू किया, वह संविधान आज भी उसी स्वरूप में लागू है। सन 1950 से लागू संविधान में भारत को एक जन कल्याणकारी राज्य या गणतंत्र घोषित किया गया। इसमें देश के हर भूभाग पर रहने वाले हर धर्म, जाति एवं वर्ग के लोगों को समानता के अधिकार पर अपने अपने विश्वासों के अनुसार प्रगति और विकास करने का समान अधिकार प्रदान किया गया। सभी धर्मों, सभ्यता, संस्कृति, जातियों, अनुजातियों की समान रूप से रक्षा एवं विकास को भी भारतीय संविधान ने गारंटी दी है। भारतीय संविधान को जनता के प्रबल समर्थक होने का संविधान भी कह सकते हैं। भारतीय संविधान में अनेक आधारभूत विशेषताएँ हैं। संविधान के अनुसार प्रत्येक पाँच वर्ष में सरकार चलाने के लिए जनप्रतिनिधियों का तथा दलीय आधार पर भी चुनाव होता है। 18 वर्ष या उससे ज़्यादा उम्र के प्रत्येक व्यक्ति को वोट देने का अधिकार होता है। जो मतदान करता है, चुनाव में बहुमत प्राप्त दल का नेता प्रधानमंत्री बनता है तथा राज्य में वह मुख्यमंत्री बनता है। संसद और विधानसभाओं के सदस्य मिलकर भारत के राष्ट्रपति का चयन करते हैं। भारत के संविधान में भारत के किसी भी व्यक्ति को कोई भी चुनाव लड़ने का अधिकार है। कोई भी व्यक्ति एमएलए या एमपी बनकर प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राष्ट्रपति या मंत्री आदि बन सकता है। वह चुनाव लड़कर कोई भी पद प्राप्त कर सकता है। वह भारत के किसी भी राज्य में घर बना सकता है, कहीं भी रह सकता है। वह किसी भी धर्म को अपना सकता है। वह कोई भी भाषा बोल सकता है, उसे अपनी संस्था चलाने व बनाने का अधिकार भी है। वह कोई भी उद्योग लगा सकता है, वह किसी भी संस्था का सदस्य बन सकता है, वह रैली कर सकता है, अपनी बात रख सकता है। उसे न्याय पाने के लिए न्यायपालिका में जाने का भी अधिकार है। हमारी न्यायपालिका को संवैधानिक दायरे से बाहर के किसी भी आदेश को निरस्त करने का अधिकार है। न्यायपालिका में सुप्रीम कोर्ट को विशेषाधिकार प्राप्त है। सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक बेंच को संविधान से बाहर के किसी भी निर्णय को निरस्त करने का अधिकार है। भारत की संसद सर्वोच्च है तथा वह संवैधानिक निर्णय पारित कर संविधान संशोधन भी कर सकती है। यही कारण है कि हमारे संविधान में अभी तक अनेक संशोधन हो चुके हैं। भारतीय संविधान एक अनमोल है, जिसमें हमें अनेक अधिकार दिए हैं, जिनमें हमारे मूल अधिकार भी हैं, जिसे कोई भी संस्था या सरकार किसी भी भारतीय से छीन नहीं सकती है तथा मूल अधिकार के साथ साथ भारतीय संविधान ने हमें मूल कर्तव्य भी दिए हैं, जो हमें करने चाहिए। संविधान ने सामाजिक बुराइयों को दूर करने का भी प्रावधान है। हमारा संविधान विश्व के सर्वोत्तम संविधान में शामिल है तथा इसी से भारत का लोकतंत्र विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र बना है। हमें अपने संविधान पर गर्व है। हमारे संविधान की खूबसूरती यह है कि हम कोई भी कार्य कहीं भी रहकर कर सकते हैं। धन्यवाद।